इस वीडियो को आप एक मिनिट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग हम फिर से वापसा आशके एक नाइव वीडियो के साथ तो गाईज अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और हमारी बैल आइकन को भी दबा दीजे इस वीडियो को लाइक करिए, कॉमेंट करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए गाईज हम बहुत सारे वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं और मुदी ने भी आके बड़ी बातें की थी, कि हमने वैक्सीन बना ली और वैक्सीन जो है वो बदनी बड़ी एक्साइटिंग प्रॉस्पेक्स है और अर्पोर डॉलर्स वो लगाना शुरू हो गए, उसके बिलियोंस अब डॉलर्स और ने इन्वेस्ट करने शुरू कर दिये और काई हम दुनिया बर वो एक्सपोर्ट कर रहें और ट्विटर के ओपर तो अब आपको बता है उनके जो कंड टुटे हैं वो लग गए शुरू के लिए पाकिसान वाले जो हमारी वैक्सीन ना मंगें और ये ना करें वो ना करें करना क्या हुआ को रागा कि वो ये वैक्सीन उन Михुल को बापिस वेज़ी ना कर दे करनो हैं वेव को वहां पर स्प्रड़ हो रही है और मेरे पास उसकी पूरी डिटेल्स आई नहीं है और मैं देख रहा हूं कि तो उनों ने का कि भाई ये तो बड़ा थोड़ा टाइम है हमें दूसी वाली वैक्सीन बेजो फिर ये शिप्मेंट उन्हें वापस मगई इन्होंने दूसी वैक्सीन बेजी तब तक उनके रिजल्ट सामने आगे और उन्होंने का कि ये वैक्सीन अब हम अपने लोगों को नहीं लगा सकते हैं पर इसके उपर काफी उनको सीरिस इश्यूस हैं अब इंडियन गार्मेंट चाहरी है कि वो जो एक मिलियन डोस है वो किसी और मुल्क को बेज दी जाएं आप इनकी दो नमरी देखें कि बजाएं इसके होल्ड कर ले उस वैक्सीन को कि जनाब अगर किस तो अभी फिर भी निकाल दो थर्ड वर्ल कंट्री में कहीं निकाल दो तो इंडियन गार्मेंट उस एक्सपाइड वैक्सीन को यह एक्सपाइड तो नहीं मैं कह सकता है लेकिन उस वैक्सीन को जिसकी एफरकसी जो थी सलत अफरिका में काम नहीं आई अब उसको दुबारा खामोश हैं बिल्कुल इसके उपर और साथ आफरिका से तो इंडिया को अब यह बहुत बड़ी चमाट पड़ी है एस्ट्रा जिनेका यह जो वैक्सीन है रिपोर्टिडली इसके सारे फ्यूचर ओर्डर्स जो हैं इंडिया में वह कैंसल हो रहे हैं और वह बाकी मुमालिक भ जो लिए उसको रोल आउट कर दिया था अब उनको उसका सबक मिल रहा है देखें प्री विचोर नहीं करना चाहिए था इसमें रश्या की जो स्कुर्टनिक की वैक्सीन है उसके मतलब सारे यह बता रहे हैं कि उन्होंने टाइम लिया और उन्होंने यह जारों को जो करना उन्होंने टेस्पी किया और इसको तीन बैचिस में किया जब उनके रिजल्ट्स आगे फिर उन्होंने दो मीने वेट किया पिर किसी को रियाक्शन नहीं हुआ पिर उसके बाद जाके उन्होंने अपनी वैक्सिन को यह स्पुटनिक को रोल आउट करना शूरू किया यह ज तो आपको और ने ब्रेकिंग यूस देनी थी कि इंडिया की जो वैक्सिन हो साथ आफरिका से रिटरन हो गई है और फ्यूचर आटर्स उसके बंद हो गई है और दीगर मुमालिक से भी बंद हो रहे हैं अब यह कोशिश करें कि इधर उतर चोटे मुमालिक में को निकाले क किसी तरह तो गाइज इस एंकर पाकिस्तानी एंकर की बखवास होती है यहां पर खत्म अब आपको बताते हैं असली स्टोरी और इसकी जो यह फेक न्यूज है इसकी निकालते हैं हवा तो गाइज यह ख़वर फैलाई गई थी सबसे पहले भारत के लेफ्ट मीडिया एंड साइट पर एक न्यूज हुई आपको बता इनका वाट्स घॡूप एक ही है और वहां पर एक न्यूज अगर आती है तो वह सारी जगास एक सार्वाइरल हो जाती है तो इस तरीके की न्यूज हुई आपको बता दें कि आप देख सकते हैं The Wire का स्क्रीन शॉट, NTTB का भी मैंने दिखाया यहाँ पर इनोंने बताया कि South Africa ने भारत को जो एक मिलियन दस लाग COVID वैक्सीन है वो बापस करने का फैसला लिया है आपको बता दें कि South Africa के Health Minister को खुद सामने आकर बयान देना पड़ा कि यह एक तरीके की fake news market में फैल गई है जिसको लेकर मतलब भारत का जो left media है जो भारत को बदना भी करना चाहता है भारत की development से इनका कोई लेन देने नहीं भारत का अगर कुछ चीज अगर भारत में जैसे दुनिया में कोई नाम कर रही है तो उसको यह मतलब नीचे गिराने की कोशिस करते है आपने देखा कि योगा और चाहे जो toolkit में कुछ है सामने आए उन चीजों को भी इन्होंने कुछ target किया था तो यह वही लोग है और यह खबर पाकिस्तान की जो सबसे मड़ी party है PTI उसके Twitter handle पर पाकिस्तानी लोग जोक बना रहे थे उस time पर मैंने सोचा कि उसी time पर यह वीडियो बनाया जाए लेकिन मैंने सोचा रुक जाओ इस दिन लोगों की हवा निकल ले दो यह देख सकते हैं आप South Africa के जो Health Minister है उनका इस vaccine को लेकर बयान आया है तो दोस्तों आपको बता दे कि यह news है totally fake पाकिस्तानी मीडिया ने इसमें उचल उचल कर वीडियो बना ली लेकिन पाकिस्तान तो यह चाहेगा कि भारत की vaccine भारत का कोई भी development का काम पूरी तरह से धुस्त हो जाए उन लोगों को तो केवल जलन है भारत बरबाद हो जाए वही काम मतलब भारत का left media है वो भी यह करता है तो अच्छी बात है fake news आपने फैला ली लेकिन आखिरत में सच्चाई की तो जीत हो गई लेकिन इन गांडूओं का जो एक पता है आपको एक mission था कि भारत को बदनाम करने का वो definitely जिस सक सची नीज नहीं पहुंची होगी तो वो तो fake news पर विस्पास कर ही लेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं खत मगर आपको यह वीडियो अच्छे लगा दो प्लीज शेल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कॉमेंट बॉक्स में अपना सुझाओ जरूर दे करें को करें की corresponding झोर यह से लेगान की आपको प्लीज करवें फिर शेफमेट दोस्तों प्लीजियोग करें की थिह वीडियो कि प्लीज के वेफ़ें